वीबो X50 का सीरीज जो इंडिया में 24 जुलाई को लॉंच होने वाला है तो इसमें एक इंट्रेस्टिंग चीज मुझे जो लगा मैं सोचा कि चलिए अपने स्टुडेंट को और आप सभी को बताने के लिए एक सिंपल सा देख लेता हूं क्या बता पाता हूं ठीक है एक कैमरा बेस्ट फोन है ठीक है और कैमरा की जो इसकी क्वालिटी है वो बहुत दमदार है बहुत दमदार आने वाला है ठीक है इतनी अच्छी क्वालिटी है मैं आपको सारा डिस्क्रिप्शन बताता हूं ऐसे इस फोन की प्राइज वाइज भी अच्छा खासा कोस्ट आपको पड़ेगा बट कैमरा बहुत धांसू इसमें कह सकते है ठीक है धांसू मतलब एकदम धांसू कैमरा इसमें है क्वालिटी वाइज बात करो तो ठीक है जैसे आप देखो यहाँ पे IMX 598 कस्टमाईज CFA आपको मिल रहा जो इसका मॉडल है ठीक है और यहाँ पे आपको स्काई ड्राइविंग अल्गोरिधम इस्पेसली यह डिजिटल फोटोग्राफिक के लिए आप कह सकते है यह फोन अच्छा है कि अगर मालो आउटसाइडर अगर आपको इसका घर आप कोई फोतो लेते हो फोटोगराफिक करते हो तो वहाँ पे जो इसकाई का जो cloud वीहवियर होता है बाहर आप जो भी फोतो लेगे तो इसकाई जितने भी माली जब float कर रहे हैं है जो भी होरें तो वो पूरा एकत्रित करके आपको दे देगा, एक original view आपको एक real natural photography का enjoyment आपको मिले गए है, पे square driving algorithm के दुआरा, simply, next इसका sound quality का बात करो थी, यहाँ पे 3D sound tracking आपको यहाँ पे मिल जारा भीबो X50 और उसके series में, sound गजब का धाजुदार sound है, आप भी इसका video में, sound का 30 second का video YouTube पे, जो भी बो नहीं officially upload करा है, मैं उसका link इसमें डाल देता हूँ, आप देख ले ना, गजब का sound quality इसमें पूरा का पूरा, ठीक है, और next जो बता दूँ तो पेरसोक की टेली फोटो camera है, और इस पेसली का जो तो यहाँ पे 5X optical zoom, नॉर्मल जो इसका camera का है, वो 5X optical zoom का ह और 60X hyper zoom यहाँ पे दिया गया, कि एक दूर मंजिला इमारत को अगर आप पिक लेते हैं, और zoom करते हैं, जो इसका secondary point है, zoom lens के दौरा, तो 60X zoom, 60 गुना तक zoom करोगे और वहाँ पे आपका blur नहीं होगा, फोटो फटेगी नहीं, एक अच्छी quality को maintain यह continue किये हुए बनाए रहे तो यहाँ पे पेरिस्कॉपिक, मतलब टेलिस्कॉपिक जैसे उतरे टेलिस्कॉप चांद और तारों को देखने के लिए, तूसी तरह यहाँ पे टेलिक, जो टिकनलोजी डाला गया, उसको कहा गया पेरिस्कॉपिक, टेली फोटो कैमरा, तीक है, पांच गुना optical zoom मिल रहा और 60 गुना मिल रहा hyper, hyper zoom, hyper, बिल्कुल hyper active zoom मिलेगा आपको, ठीक है, और दूसरा बताओं, तो यहाँ पे portrait और landscape, दोग प्रकार का photo का method, हम लोग यूज करके camera में click करते हैं photo, तो यहाँ पे professional portrait camera आपको मिल लेगा, 50 mm prime lens के साथ में, इसका जो lens है, वो 50 mm का lens है, और professional portrait camera, professional way म यह camera है ही, अगर आपको nature पे interest है, photography पे interest है, तो यह phone आपके लिए होने वाला जबर जस, आप इसको order कर सकते हो, जिसका selling date 24 July को start हो रहा, ठीक है, simply मैं बता दू, processor यहाँ पे एक अच्छा गास आपको मिल रहा, आप इस phone से game विगरा भी खेल सकते हो, क्योंकि यह hang नहीं करे इसके अंदर है, Qualcomm Snapdragon Elite Gaming, gaming specialist हम लोग कह सकते हैं, कि game खेलो या जितना भी आप इसमें multi processing work करो, तो यह hang नहीं करेगा, एक यहाँ पे benefit कह सकते हो, ठीक है, अगला चीज यहाँ पे charging की बात करो, तो 33 watt का flash charger मिल रहा आपको, कोई plug का जरूवत नहीं, कुछ भी नहीं, बस रख फोन को stand by mode में, simply extend कर दो, या फिर flash पे रख दो, तो वो flash से ही क्या होगा, automatic charge हो जाएगा, 33 watt का flash charger मिल रहा, 2.0 का, ठीक है, simply extend कर देना है, और बहुत कम समय में, यह charge हो जा रहा आपका, 33 watt का, बीवो flash जाएगा, इसका जो camera है, इसी के लिए, मैं इसी बात को लाने के लिए last में इसको दिया था मेरे, gimbal camera system है, यानि जो camera है, वो gimbal है, बहुत एक तरह से यह zoom करता है, rotate होता है, ठीक है, और आपका जो 40-60 गुना hyper zoom की, जो capacity का बात मैंने करी थी, तो वो आपको इस भीवो में मिल जाता है, overall experience मैं simply बता दू, अपने knowledge और experience के भियाब में, ठीक है, तो overall लिए, जो mobile है, भीवो का, वो specifically camera based है, ठीक है, camera के लिए एक अच्छा phone साबित यह हो रहा, ठीक है, तो अगर आपको camera या photography पे interest है, और आप करते हो, then यह आपके लिए एक अच्छा option है, कह सकता हूँ, price के मामला हम बात करूँ, तो भीवो का जो x50 जो आपको पढ़ेगा, वो simply x50 और x50 pro दो तरह का phone है, x50 का बात करूँ, तो एक आएगा आपको 34,990 में, जिसका price होगा, आपका 8GB RAM रहेगी, और 128GB internal memory रहेगा, 34,990 में, दूसरा इसी का 3,000 उपया आप है, 37,990 में, और 8GB आपका RAM रहेगा, और 256GB internal रहेगा, पता नहीं, भीवो न ऐसा, क्योंकि या 3000 का difference करके, बड़ा difference दे दिया, user को confuse करने के लिए, कि 256GB एक में internal मिल रहा, और 126GB, तो कोई भी prefer करेंगे, चलो 256GB ही लेते हैं, 3000 रुपया और extra लगा करके, है ना, तो भीवो को ऐसा तो नहीं करना चाहिए था, overall देखा जाए तो ठीक है, कि चलो 3000 रुपीज कम पढ़ में ही ले ले लेते हैं, 128GB वाला, और बहुत कोई है, तो simply सोचेंगे, क्यों 128GB लोंगा, यार 3000 रुपया और लगा देता हो ना, 37,990 में X50 मिल लाएगा, अब X50 Pro जो model है, especially, जिसका जो processor X50 से थोड़ा हाई है, तो X50 Pro का जो price पढ़ेगा आपको, 49,990 अब प्रॉक्स 50,000 पढ़ेंगे, इसमें भी वह ही है, आपका 8GB और 256GB, प्री बूपिंग इसका 16 जुलाई से ही चालू है, और 24 जुलाई को ये launch होने वाला है, ठीक है, तो उमीद करता हूँ, आपको ये समझ में आया होगा, अगर आपको simply मैं बता दू, इस पे interest आप तभी लेना, जगर आपके लिए option होने वाला है, ठीक है, ओके, नाइस टी,